गुरुग्राम की तस्वीरे दिखा दे जहाँ पर पुस्तक विमोचन कारेका में मुखे मंत्री मनोहलाल खटर मौजूद है और उनका संबोधाने शुरू हो रहा है आज इन मांदभाव के निमंतर पड़ा हमके आख पनारे हैं बहुती कर्मट्र और समाज श्रीट सेवी और शेहर अपना स्थान बहुती वक्तु भी सेवा के भाव से बनाते हुए ऐसे श्रीप बोदरा जी सिक्री हमारी सांसद बैं सुनिता गुतोजी हमारी यहां के गुरूग्राव के उधायच बाई सुलीर सिमिला जी हमारे शुवाज शुवाज जी प्रैन मधूली सिंसर्टोज जी उपस्ति अनिक मदेजनायों के प्रेंट लाइन से इतने मानवाब रहते हैं समझ जी जो बोल दी हो दी जो नहीं बोल दी हो दी और साथी जिनकी चर्चा विशेश रूप से सिक्रीजी ने भी की है मैं भी कर रहा हूँ अपनी आयू के इस पड़ाव पर जिनका योगदान समाज के लिए इस शहर के लिए जो मारद रशनों करने वाला और निश्ट रूप से अपनी शत्र की पारिको भी पार करने वाले ऐसे मेरे बज़ुर्गो नौजवान साथियों माताव बहनों पत्रकार साय करने तो निमंतर मुझे दिया गया था कि वो लंच का मुझे पता नहीं था कि लंच करने से पहले ये मेरत भी गंद्री बढ़ेगी तो सबसे पहले तो मैं सिखरी जी को और हुँ सब बज़ुर्गों को जिन्हों ने ये जो पुश्चता इमोचन किया है बज़ुर्गों की जवानी वाजन के अबर कहा नी इसमें अपने लेक लिख्टे है मैं सारा देख तुनिँ पाया लेकर जैसे मने इसमें थोड़ा सा संदरप देखे है तो बहुत सतीक रूप से ऐसे लिखे जाने वाले लेक और अपने कई طرح के अनुभ़व भी इसमें लिखे जए है ये अपने आमने वास्त में एक कहानी है देश की आजादी की कहानी तो है लेकन साथ में इस देश की भाजन की कहानी भी है 14 अगस्त को 1947 को देश भाज़त हुआ और फिर उसका जो हमारा एक अथंड भारत का जो सरूप था उसका एक हिस्साम से विछड़ गया और बाक्ती शेश बचा भारत वो आजाब हुआ ये पिरा आप सब लोगों के जो गुज़र्ग है उनको तो स्वाणोविक है क्योंको ने जेल विया ये पिरा लेकिन जिनका जन्म 47 के बाद हुआ है इस भारत भुमी के आज जो स्वतंतर शेश भारत है उसमें हुई है तो उनोंने को कहनिया सुनी है मुझे याग है मेरे दादा जी, मेरी दादी जी क्योंकि मारे पिता जी के आई उस समय मात्र 16-17 वच्टी इशादी यहां के हुई लेकिन दादा जी, दादी जी वो हमको सारी रादन के वो कहनिया पिरागा एक सा पातर जैसे वहां से छोड़ करके इतनी कपड़ों में ही हाना पड़ा कोई समान नहीं था ठोड़ावत लेके चले भी तो रास्ते में छूप पतला गया कैसे केम्पों में आ करके उनको रहा पड़ा कैसे बाद में जो छोड़ी बहुत जमीने वहां थी वो यहां लॉटमेंट होई अपना गुज़ारा शुरू किया दुकांदारी शुरू की और मज़़ूरी करने कखके उन लोगों में और अपने परिवारों को शुरूब तो ऐसे कहेंगे कठवाई से पाला पोसा लेकिन बाद में एक संगर्ष की जो गाता है इस समाज की जिसको मैं कह सकता हूँ को पर्मार्थी है पर्मार्था काम उनने किया संगर्ष का काम किया और अपने जीवन को अपने परिवार को आगे बढ़ाते हुए समाज की भी सेवा की और ना के बल समाज की सवा की बलके अच्छे द्योग और अच्छे वापार के माध्यम से आगे बढ़ते हुए इस देश की इस प्रदेश की आर्थिक सित्य को मजबूत भी किया अब कितना सत्य है कहां तक सत्य है क्योंकि हमने प्रटेक्स तो देखा नी लेकिन जो चर्चा हैं सुने कि उस समय चर्चा चली समाज में चाओकर समीधान जब बंदा आथा अपने देश का उसमें आरक्षण का प्रावजान इस पर भी चर्चा थी तो अपनी समाज की एक जो उस समय की कहानी बताई है लोगोने की चर्चा चले के हमको भी रिजर्वेशन चाहिए वहीं कुछ मानुबाव ऐसे भी थे जिनका किनी हमको आरक्षन नहीं चाहिए रिजर्वेशन से तो हमारे जो संगर्ष करने का मादा वो खतम हो जायागा हम भी समाज के अदर कुछ विशेग स्थान बनाने के लिए फिरू जो एक आगे बढ़ने के लिए पुर्शार्थ करने के लिए जो कि मादा है वो दबता है तो हमको नहीं लेना चाहिए और अंत्वगत्वा विजय उसी पक्ष की होई जिननों का कि हमको नहीं लेना चाहिए रिजर्वेशन और वो कार्ण है कि जिस संगर्ष से यहां तक पहुँचे हैं एक एक परिवार की अच्छी कहानिया है बड़े-बड़े उद्योग पती हो गए हैं बड़े-बड़े व्यपारी हो गए हैं देश और दुनिया में बहुत अच्छे स्थानों पर काम करने वाले ऐसे मारे अधितारी दी हो गए हैं तो सारी कहानी, लंबी कहानी हैं, आप सब रोग जानते हैं, मेरा इतना लिवदन है कि जिनको पर्टेक्ष उन कहानियों का घटनाओं का अनभो है, नई प्रेडी को जरूर प्रेणा दे, जरूर प्रेणा दे, ताकि उनके मन में भी देश प्रेम के एक भावना जागे, इनी में से देश प्रेव की भावना जागती है, आकर देश प्रेम ऐसा नहीं है कि कोई खरीदा नहीं जा सकता है, कोई ठोपा नहीं जा सकता है, और केवल किताबों से पढ़ने से भी नहीं आता है, पर्टेक्ष जिनोंने भोगा है, वो जो बताते हैं तो मन में एक उबा लु कि यह घटनाएं हुई है तो खेर लंबी कहानी है आज क्योंकि समय उतना नहीं है मुझे एक वजी आना था लेकिन जैसा बताया सिक्री जी ने मौसम दिल्ली का खराब था चंडीगर तो ठीक था लेकिन पर्मिशन में नहीं वहां छोड़ने की फिर भी जितना समय मिल जाया उतना अच्छा तो आज हम सब लोग आये हैं सिक्री जी के बारे मैं जरूर मैं करना चाहूंगा कि समाज से भी व्यक्ति धुन लगी रहती है इनको अपना काम भी करते हैं अपने वेपसाय ग्रूप को भी लीड करते हैं फार्मेसिटिकल जो वेपसाय इनका है इसके लेकिन जब इन्होंने अपने बारे में यानि मेरा सम्मद कोई बहुत बराना नहीं यही दो साल का डिड़ साल का जब इन्होंने अपने बारे में बताया कि मैं समाज का ये काम करता हूँ और सम्मद बहुत अच्छे हैं तो हमने फिर एक काम इनके जिम्हें लगाया सरकार की ओर से और वो है CSR ट्रस्ट बनाया है तो कि बड़े-बड़े जो द्योग पती हैं या पारी हैं वो अपने प्रॉफिट में से समाज के लिए योगदान करने का नियम है CSR जिसको कहते हैं प्राचीन संस्कृति में जुड़ा हुआ है हम पहले वपार करते थे कुछ भी करते थे तो उसमें दशांश निकालते थे धर्मादा निकालते थे कि धर्मादा और दशांश के मादें से समाज की सेवा करनी है सारा जो कमाना अपरे पास नहीं रखना है अब वो जो के कानूनी नियम बन गया एक नियम के साब से अब हर ऐसे बड़े मुर्साइक को एंट्रपनियर को उसमें से कुछ निकालना होता है और समाज में लगाना होता है हमने फिर उसको सरकार के नाते हैं से लोगों को आवान किया कि पैसा तो आप लगाएंगे लेकिन कहां लगाएंगे इसका जरा तालमिल रख करके जहां आऊ शकता है वो हमारे ट्रस्स को भी उसमें अगर इन्वाल्व करेंगे तो हम बता सकेंगे कहां लगाना क्या करना है खास करके पीछे जो कोवेड हुआ तो कोवेड में CSR के माध्यम से हमारी सारी टोली जिसको लीड किया सिखरी जी ने महुत सामान इनकाइंड इनकैश हमने इकठा किया और उसमें उस योगदान से सरकार ने अपना काम किया CSR और अपना किया और भी जिन लोगों ने योगदान उसमें किया सबने मिल करके और कोविड की इस लड़ाई को लड़ा है और आज हम अनुभव करते हैं कि अब उसको जिसको किनाच ये कोरोना इस उन डाइंड स्टेज खतम नहीं हुआ है लेकिन फिर भी ये डाइंड स्टेज पर है और हम आशा करते हैं प्रभू से प्रार्फमा भी करते हैं कि इसमा हमारी को दूर मिमारी को दूर करें ताक कि हम स्वस्त जीवने की जी सकें आप सब लोग यहां आए भोजन और आपके बीच में ज्यादा गयत नहोँ इसलिए मैं अपनी बात को यह समाप करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आपाद तुझको खुदा कहूँ या खुदा को खुदा कहूँ दोनों की सूरत एक है किसको खुदा कहूँ तो इस परकार के लिक्तित बलकि एक लाइन ओर याद आ रही है कि आज मैंने अपने सभी मेहमानों से प्रात्मा किये कि कोई कोई दिमांड नहीं करेगा कोई शिकायत नहीं करेगा क्योंकि कहते हैं अतिति देवभव मैंने आज उनको अतिति के नाते बुलाया है हमको देना है लेना कुछ नहीं है कैसे देवता है कैते तन से तो कोई भी प्राणी सुर असुर नमाना जाता है आचरन से देवता और निश्चर पहचाना जाता है इनका आचरन आप चुब को पता है अब मेशा धनकर साब आने वाले है कारे कर्ण जारी रखेगे नहीं आ रहे समापन की और मैं धन्यवाद करूँगा सिर्फ एक लाइन से धन्यवाद करूँगा माने मुख्यमंत्री मोदे कहते हैं मुलाकाते जरूरी हैं अगर इस ते निभाने हैं लगा कर भूल कर पोधे भी सूख जाते हैं आपने जो पोधे लगाये हैं ये आपकी आज इंतिजार क होगी अगले साल करेंगे इनी शब्दों के साथ मैं आप सबका जितने भी मेरे मित्र मेरे बंदुवर मेरे गन्मानी रख्ती बुद्धी जीवी उज्योग पती हमारे बहुत से संक्षन के लोग बैठे हैं हमारे विधायक महोडे चार चार विधायक आयों है संजेर भातिया आयों है कारे कर्म पूश्योग वहां हमारे उपादेश्य बैते हैं तो सभी का मैं आपको अपने धन्यवात करता हूं इनी शब्दों के साथ आज के भोजन की विवस्ता में किर्पया अनुशाशन बनाए रखें बहुत सुंदर विवस्ता है इसको आप परशास समुद के ग्रैंड करें बुलिए भारत माता की बारत माता की बारत माता की